तीन जिगरी दोस्त एक साथ ही रहते हैं, एक ही कंपनी में काम करते हैं और वो साल में पाँच लाख रुपए कमाते हैं अपने जॉब से। उनमें से एक दोस्त लेट्स से Sam, वो वही करता रहता है जो वो पहले करता था, हमेशा अपने किस्मत को दोष देता रहता है, बोलता है कि मेरी किस्मत ही फूटी है, साला कुछ बदल ही नहीं रहा है। और एक दोस्त है लेट्स से Raju, ये Raju वो Raju नहीं है, Babu Rao का Raju नहीं है, ये दूसरा है, पर इसका भी नाम Raju है, मान लो जस्ट मजे के लिए मान लो। ओके, तो ये Raju अपने ज़िंदगी में कुछ बदलना चाहता है, उसे थोड़ा सुधारना चाहता है। तो उसने हर दिन सोने से पहले एक अच्छे किताब का दस पेज पढ़ना शुरू कर दिया। हर रोज़ नहीं, पर वो पढ़ता था, लगभग हफ्ते में पाँच छः दिन पढ़ता था। और काम पे जाते जाते वो कुछ मोटिवेशनल चीज़ें भी सुनता था यूट्यूब से, फिर दूसरे ऑडियो प्लेटफॉर्म से, और उसे मज़ा भी आने लगा था ये सब करने में। फिर कुछ दिन बाद उसे ख्याल आया कि मैं थोड़ा फिट भी बनना चाहता हूँ, तो उसने क्या किया कि अपने डाइट से अराउंड एक सौ बीस कैलोरी उसने कट कर दिया। मतलब पेप्सी, थम्स अप, सोडा वगैरह कुछ नहीं पिएगा, जस्ट पानी और हेल्दी चीज़ें ही वो खाएगा या फिर पिएगा। और घर में वो फ्रेश ताज़ा खाना ही खा रहा था, क्योंकि वो अपने ज़िंदगी में कुछ सुधार लाना चाहता है। नो बिग डील, कोई भी कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। पर उसे पता था कि ये चीज़ जितना आसान है उससे दूर भागना भी उससे ज़्यादा आसान है। जॉन अब्राहम, आप जानते हो, कपिल शर्मा शो में उनसे कहा गया कि अगर आप अभी दो गुलाब जामुन खाओगे तो हम आपको दस हजार रुपये देंगे। उन्होंने कहा नहीं, एक लाख नहीं, दस लाख नहीं, एक करोड़। तो उन्होंने थोड़ा सोचा और कहा कि डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। विराट कोहली, उन्होंने शायद आलू का पराठा उनका फेवरेट डिश खाना बंद कर दिया था और उसका फायदा भी उनको मिलने लगा था। वो खुद कहते हैं कि मैं फील्ड में और ज़्यादा दौड़ सकता हूं और फुर्ती मेरे अंदर बहुत बढ़ चुका है। डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट होता है सफलता पाने के लिए दोस्तों। ओके, और एक दोस्त है जिसका नाम है लेट्स से Babu Rao. हंसो मत यार, हंसो मत, Babu Rao नहीं, इसे बाबू ही कह लो, ठीक है। उसने बहुत खराब खराब चॉइसेस किया अपने जीवन में। उसने कुछ दिन पहले एक बड़ा टीवी खरीद कर लाया अपने घर पे आईपीएल देखने के लिए। वो एक भी मैच मिस नहीं करना चाहता और सामने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी आ रहा है तो टीवी तो खरीदना ही था। और साथ में वो हर हफ्ते बाहर जाकर ड्रिंक भी करता था। वो जस्ट अपने ज़िंदगी में मजा कर रहा था। वो कहता था कि I deserve it, I deserve it. एक महीने बाद कुछ भी फर्क आपको देखने को नहीं मिलेगा, छः महीने बाद भी कुछ भी नहीं मिलेगा। Sam वही चीज़ कर रहा था जो वह पहले कर रहा था और खुद को, अपनी किस्मत को दोष दे रहा था। Raju हर दिन बुक्स पढ़ता था, डाइट करता था और मे बी वो Raju जिम भी करता था या फिर सुबह उठ के थोड़ा कसरत भी करता था, कुछ तो करता था अपने फिजिकल हेल्थ को ठीक करने के लिए। एक साल बाद तीनों का सिचुएशन एकदम सेम ही रहा, कुछ बदला नहीं। पर अठारह महीने बाद आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा और पच्चीस महीने बाद आप उसे नाप भी पाओगे कि कौन कितना इंप्रूव कर चुका है। और थर्टी फर्स्ट महीने बाद आपको देखने को मिलेगा कि Babu Rao और मोटा हो गया है मोटू हो गया है, वो और आलसी बनते जा रहा है, रिलेशन सबके साथ उसका बिगाड़ भी रहा है और वो जिंदगी से खुश नहीं है। और दूसरी तरफ Raju ने कुछ किलो अपने शरीर से घटा लिया है, वो बहुत फिट लग रहा था और उसे एक प्रमोशन भी मिल चुका है क्योंकि उसने बहुत अच्छा काम किया है उस समय पे मोटिवेशन के साथ। बुक्स उसे सच में हेल्प कर रहा था उस टाइम पे, इसलिए वो उसे करता ही गया करता ही गया। प्रमोशन भी मिल चुका है और वो ज़्यादा पैसा भी कमाने लगा था, अराउंड 8 से 9 लाख 10 लाख रुपए कमाने लगा था हर साल। और Sam वहीं पे था और वहीं पे रहेगा, वो कुछ बदलेगा नहीं। This is called the ripple effect, या आप कह सकते हो the compound effect. छोटे छोटे स्टेप्स लगातार समय के साथ आपके जिंदगी में बहुत बड़ा चेंज ला सकता है। यहाँ पे Raju एक ओवरनाइट सक्सेस है, Raju लकी बन चुका है। उसने तैयारी किया था, अपने माइंडसेट को ठीक किया था, आराम की जिंदगी में वो फंसा नहीं था, सही अवसर का लाभ ले चुका था वो और उसने उस पर अमल भी किया था और फिर वो लकी बन गया, रातों रात वो लकी बन गया। पर उसे पता था कि ये लक नहीं है, कंसिस्टेंसी है, ये compound effect है, रिपल इफेक्ट है। ये सब बोलना बहुत आसान है दोस्तों, पर करना बहुत मुश्किल। सबसे बड़ा चैलेंज आपको फेस करवाएगा आपका अभी आराम करने का जो इच्छा, आपका माइंडसेट, आपका ग्रेटिफिकेशन, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन। इसकी वजह से मैक्सिमम लोग डूब जाते हैं, वो इसे लड़ नहीं पाते। पर आप कैसे इसे लड़ोगे? आपको एक मोजो ढूंढना होगा। आप ऐसा मान लो कि आपका जो खराब खराब अभ्यास है वो एक बड़ा भालू है और उससे लड़ने के लिए आपको शेर बनना होगा या फिर और भी बड़ा चीज। आई मीन यहाँ पे हम शेर को ज्यादा शक्तिशाली मान रहे हैं और भालू को थोड़ा कम मान रहे हैं। जस्ट उदाहरण के हिसाब से आप ये समझ लो, क्योंकि जब भी आप थोड़ा अनकंफर्टेबल महसूस करने लगोगे आप वापस आ जाओगे, कंफर्ट जोन पे वापस आ जाओगे और भालू को जीतने दोगे, आप हार जाओगे, जो मैक्सिमम लोग करते हैं। पर Raju ने भालू को हराया था, इसलिए वो और पैसा कमाने लगा था, उसका शरीर भी फिट होने लगा था। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि वो शक्ति, वो पावर क्या है जो आपको भालू से लड़ने में सहायता करेगा? नहीं पता? चलो ढूंढते हैं। रिसेंटली मैंने 83 मूवी देखा, बहुत ही अच्छा अमेजिंग मूवी है, आप भी देख लेना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जब इंडिया 2 मैच जीत चुका था, काइंड ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुका था, तो सब लोग बहुत खुश थे, बोल रहे थे कि इंडिया ने बहुत अच्छा काम किया है, अब अगला मैच हारेगा और घर चला जाएगा। वही सेम चीज, कुछ नया नहीं है। बीबीसी ने भी एक मैच को टेलीकास्ट नहीं किया था, उन्हें पता था कि इंडिया क्या करेगा, ये तो घर जाएगा ही, हारेगा जरूर। मतलब वो सब विश्वास कर रहे थे कि ये लोग कभी भी कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल पाएंगे, इनका भालू इन्हें खा लेगा। न्यूज़पेपर्स ने उन दो जीत को बोला कि इंडिया बहुत लकी था इसलिए उसने मैच जीता। टीम इंडिया को लॉर्ड का फाइनल पास भी नहीं दिया गया था। सबको लगता था कि ये फाइनल तक पहुंच ही नहीं पाएगा, एक दो मैच खेलेगा और वापस चला जाएगा, सब यही सोच रहे थे। पर जब कपिल पाजी और उनका टीम फाइनल में पहुंचा और इंडिया जीता तो सब लोग चुप हो गए, क्योंकि टीम इंडिया ने भालू को जीतने नहीं दिया था। उनके अंदर एक शेर था, शेर था, बहुत बड़ा भूख था कप जीतने का, रेस्पेक्ट, दुनिया में रेस्पेक्ट जीतने का, इसलिए वो जीत पाए थे। उनका भालू उनसे कह रहा था कि बहुत हुआ, दो मैच तुमने जीत लिया है, बहुत बढ़िया काम किया, अब जाओ देश में जाओ, सब लोग वाहवाह करेंगे आपके, और मेहनत मत करो, चलो चलो वापस चलते हैं। नहीं, हमें कप लेना है, हमें दिखाना है उनको कि इंडिया भी कप ले सकता है, हमें रेस्पेक्ट चाहिए, रेस्पेक्ट। और तुम्हें सीखना ही होगा कि रेस्पेक्ट देने से ही मिलता है। इस मूवी को दोस्तों एक बार जरूर देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मतलब आपको एक शेर चाहिए उस भालू से लड़ने के लिए। सेटिस्फाइड बिल्कुल भी नहीं होना है, पैसे के पीछे भागना नहीं है, पर ऐसा पावर अपने अंदर डेवलप करना है जो आपको कुछ भी करने के लिए मजबूर कर दे, आपको कुछ भी करवा दे वो पावर। आपको अपने अंदर ऐसा कुछ पावर डेवलप करना होगा, तभी आपको सफलता मिलेगा। तो अगेन मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आप जो पाना चाहते हो वो आप क्यों पाना चाहते हो? क्या वो आपके भालू से भी बड़ा है? अगर है तो ही आप सफलता हासिल कर पाओगे, तो ही आप इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के ट्रैप से बाहर निकल पाओगे और उस भालू को हरा पाओगे। नहीं तो वो भालू आपको खा लेगा और आप एक Babu Rao बन के रह जाओगे। और एक चीज बहुत अच्छा चीज इस बुक में शेयर करते हैं ऑथर, और वो है कि मैक्सिमम लोग एक दो बार, तीन चार या फिर सात आठ बार करके उसे छोड़ देंगे। वो डाइट नहीं करेंगे, वो बुक्स नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि बहुत टफ होता है ये चीज करने में। पहली पहली बार बहुत टफ होता है। उदाहरण के रूप में हैंड पंप आपने शायद देखा होगा, पहली बार जब उसे पंप करते हो तो बहुत कष्ट होता है, लगता है बहुत हार्ड है, पर जब आप एक दो बार, तीन चार बार उसे पंप करने लगते हो तो पानी बहुत आसानी से निकल आता है, आपको और ज़्यादा मेहनत करना नहीं पड़ता है और पानी और ज़्यादा निकल के आता है। फिर जब आप एक हफ्ता उस हैंड पंप को पंप नहीं करते, वो फिर से जैम होने लगता है और फिर आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है वहाँ से पानी निकालने में। अपने ज़िंदगी में भी सेम चीज़ होता है। आप जो भी कर रहे हो, बुक्स पढ़ रहे हो, डाइट कर रहे हो, जिम में जा रहे हो, अपने ज़िंदगी को इम्प्रूव कर रहे हो, आपको एक हफ्ता, दो हफ्ता, फिर एक महीना बहुत कष्ट होगा, बहुत आपको तकलीफ सहना पड़ेगा। पर जब आप धीरे धीरे पंप करने लगोगे, आपको लगेगा कि आपका रिजल्ट आपके सामने आ रहा है, तो आप और मोटिवेटेड फील करने लगोगे और पंप करते रहोगे, पंप करते रहोगे। इसे कहते हैं मोमेंटम। जब तक ये नहीं आता तब तक आपको पंप करते रहना है, और फिर जब ये आ जाएगा तो उसे छोड़ना नहीं है, उसे कंटिन्यूअसली पंप करते रहना है, पंप करते रहना है। और देखना कुछ महीने बाद चेंजेस आपके अंदर कितना आएगा। आप और ज़्यादा पैसा कमाने लगोगे, आप और ज़्यादा फिट बनने लगोगे, आपका ज़िंदगी इंप्रूव करने लगेगा। स्टॉक्स में, प्रॉपर्टी सेक्टर में, बॉन्ड में, जहां पर भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, इस फॉर्मूले को अप्लाई करो, मोमेंटम को अप्लाई करो। आप देखना कि आपका वेल्थ कैसे इंप्रूव करता है, इंक्रीज करता है। कंपाउंड दुनिया का आठवां अजूबा है, आइंस्टाइन ने यह कहा था, और वॉरेन बफेट इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। आप जान सकते हो, बहुत सारे स्टोरीज आपने सुना होगा जरूर, पर हमने इस वीडियो में इस चीज को और डिटेल में एक्सप्लेन किया है एकदम देसी भाषा में, जिससे आपको ये चीज और ज्यादा समझ आए और आपसे अप्लाई कर पाओ। आशा है आपको ये बुक समरी बहुत पसंद आया है और आप आज से ही इसे काम पे लगाओगे। Babu Rao नहीं, Raju बनना, Raju.